स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और आज की वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ कि एसबीआई में Pharmacist की जो वैकेंसीज निकलती हैं उसमें आप Pharmacist कैसे बन सकते हैं, क्या एलिजिबिलिटी होती है, ठीक है, क्या एग्ज़ाम पैटर्न होता है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होती है, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं instagram पर, जहां पर आप पूछ सकते हैं मुझसे कोई भी सवाल जो भी आपके मन में कोई डाउट हो, ठीक है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि अगर आप Pharmacist बनना चाहते हैं एसबीआई में, और तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि जो Pharmacist की वैकेंसी निकाली जाती है एसबीआई में वो रहती है आपकी क्लरिकल ग्रेड की वैकेंसी, ठीक है। अब इसके लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आपके पास में क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो देखिए, Pharmacist की वैकेंसी है तो आप समझ जाइए कि Pharmacist के लिए आपके पास में होना चाहिए फार्मेसी की कोई डिग्री या फिर डिप्लोमा, ठीक है। तो क्या होना चाहिए वो आप देखिए, आपके पास में होना चाहिए एसएससी पास और इसके साथ में आपके पास होना चाहिए मिनिमम डिप्लोमा इन फार्मेसी, ठीक है, यानी कि आपके पास में डी फार्मा होना चाहिए। इसके अलावा आपके पास में होना चाहिए डिग्री इन फार्मेसी, चाहे आपने बी फार्मा किया हो, चाहे आपने एम फार्म किया हो या फिर फार्मा डी किया हो, फार्मेसी की कोई भी डिग्री आपके पास में होना चाहिए, तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे, यानी कि जब भी वैकेंसी निकलती है, ठीक है। तो ये हो गई आपकी क्वालिफिकेशन। चलिए अब बात कर लेंगे जो नेक्स्ट जो है, अगर आप Pharmacist बनना चाहते हैं एसबीआई में तो यहाँ पर जो प्रोसेस होती है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जाते हैं, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पर मैं फ़ीस की बता देती हूँ कि अगर आप जनरल ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर आपको जो फ़ीस लगती है वो साढ़े सात सौ लग सकती है, और जो एससी एसटी और जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हैं उनको यहाँ पर फ़ीस नील रहती है। अब हो सकता है कि जो जब भी इसकी वैकेंसी निकलेगी हो सकता है फ़ीस में कुछ चेंजेस हो सकते हैं, ठीक है। अभी जो मेरे पास इन्फॉर्मेशन है उसके हिसाब से अभी सिर्फ साढ़े सात सौ रुपये जनरल ओबीसी वालों को देने पड़ते हैं, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट जो हम बात करेंगे वो है आपका कि यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस किस तरह से होता है, ठीक है। तो सिलेक्शन प्रोसेस में यहाँ पर आपको टू पार्ट होंगे। जो पहला पार्ट होगा वो होगा आपका रिटन एग्ज़ाम, ठीक है, ऑनलाइन रिटन एग्ज़ाम होगा, और जो सेकंड आपका होता है वो होता है आपका इंटरव्यू, ठीक है। अब जान लेते हैं कि जो आपका एग्ज़ाम पैटर्न होगा वो किस तरह से होगा और उस बेस पर आप तैयारी कर सकते हैं इस वैकेंसी के लिए, ठीक है। तो देखिए आपके लिए जो एग्ज़ाम पैटर्न होने वाला है उसमें रहेगा आपका general awareness, general English, quantitative aptitude, reasoning of professional knowledge, ठीक है, जिसमें से आपका general awareness, general English, quantitative aptitude और जो रीजनिंग होगी वो होगी 25 नंबर की, और यहाँ पर आपको मार्क्स भी उतने दिए जाएंगे। लेकिन जो आपका प्रोफेशनल Knowledge का जो क्वेश्चन पेपर होगा वो होगा 50 क्वेश्चंस आएंगे आपके और उसमें आएगा आपका 100 नंबर का ये आपका पूरा पेपर।
अब एक और इम्पॉर्टेंट जो यहाँ पर है वो आपको याद रखना है कि आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, ठीक है। वो रजिस्ट्रेशन कौन सा है, जो भी कैंडिडेट इस वैकेंसी में पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है, उनका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए pharmacist act with state pharmacy counselling में, ठीक है। इसके अलावा आप ये भी जान लीजिए कि इसकी Job प्रोफाइल में जो है आपका वो ये है कि distribution of medicine to staff members, providing medicine जो है आपका फर्स्ट एड, और इसके अलावा monitoring the quality of medicine, और जो भी कुछ और यहाँ पर वर्क रहेंगे Job प्रोफाइल में है, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि सैलरी कितनी होती है, ठीक है। सैलरी की यहाँ पर बात करें तो स्टार्टिंग जो सैलरी है सत्तर हज़ार नौ सौ से सैंतालीस हज़ार नौ सौ बीस यहाँ पर सैलरी है, जो कि चेंज हो सकती है। तो ये था एक वीडियो जिसमें मैंने बात की कि अगर आप फार्मासिस्ट बनना चाहते हैं एसबीआई में एज अ क्लरिकल ग्रेड तो आपके के पास में क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए। फीस के बारे में मैंने आपको बता दिया है। बाकी और इन्फॉर्मेशन के लिए लिंक नीचे मैं डाल दूंगी एसबीआई की ऑफिशियल लिंक, वहाँ पर भी जा कर के जब भी इसका NOTIFICATION आता है आप इसे देख सकते हैं।